Hi guys, welcome back to scalive. आज से हम शुरू करने वाले हैं हमारी complete JavaScript series. Complete series मतलब मतलब बिल्कुल बिगनर लेवल से लेकर हम प्रो लेवल तक जाएंगे। वो सारे कॉन्सेप्ट्स कवर अप करेंगे जो javascript के बेसिक्स में भी आते हैं और वो भी कवर अप करेंगे जो javascript की मदद से एक वेब एप्लीकेशन को बनाने के लिए जरूरी है। मैं ये मानकर चल रहा हूं आपका कोई प्रायर प्रोग्रामिंग एक्सपीरियंस नहीं है, आपने कोई लैंग्वेज नहीं करी है, तो जैसा मैंने कहा बिल्कुल स्क्रैच से हम शुरू करेंगे। हाँ, एक प्रीरिक्विजिट जरूर है, आपको HTML CSS के बेसिक्स की नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि javascript इन्हीं को कॉम्प्लीमेंट करती है जो HTML CSS नहीं कर पाती है, दैट इज डायनेमिक बिहेवियर, वो आपकी वेबसाइट में लेकर आती है javascript. तो मैं चाहूंगा आप HTML CSS की सीरीज भी हमारी फॉलो कर लें। अगर आपने कुछ भी नहीं करा है HTML CSS में तो उस सीरीज को देखते चलिए, पैरेलली आपको javascript पढ़ने में बहुत मजा आएगा और बहुत अच्छा आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्टअप होगा। क्या क्या कवर अप करेंगे हम सीरीज में, उसका मैं आपको एक बेसिक आइडिया दे दूं। बेसिक्स ऑफ javascript तो हम शुरू में लेंगे ही लेंगे, डेटा टाइप, वेरिएबल्स, ऑपरेटर ये तो आएंगे ही आएंगे। हम उन टॉपिक्स पे भी बहुत ज्यादा फोकस करेंगे जो आज मार्केट में javascript के मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक्स माने जाते हैं। जैसे हम कॉलबैक्स पे बहुत सारी बातें करेंगे, प्रोमिसेस पे बहुत सारी बातें करेंगे, फेच एपीआई पे बातें होंगी और भी बहुत कुछ होगा जो javascript के इंटरव्यू के लिए भी बहुत जरूरी है दोस्तों। और कोई भी प्रोजेक्ट आप js में बनाओगे उसमें भी ये टॉपिक लगते ही लगते हैं। तो हम कंप्लीट प्रोजेक्ट्स भी डेवलप करने वाले हैं। प्रोजेक्ट सीरीज तो हमारी चल ही रही है, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं अगर आपको javascript आती है। अदरवाइज आप इस सीरीज को देखो और इसको देखने के कुछ टाइम बाद पैरेलली आप प्रोजेक्ट सीरीज को भी फॉलो कर पाएंगे। एक्सरसाइजेस भी मैं खूब सारी कराऊंगा आपको, क्योंकि मेरा एज अ टीचर ये मानना है कि आप लैंग्वेज पढ़कर जितना नहीं सीखते हैं उससे मल्टीपल टाइम्स आप चीजों को इंप्लीमेंट करके सीखते हैं। और एक बहुत बड़ा मिथ भी हम सॉल्व करेंगे कि क्या javascript और जावा में कुछ सिमिलैरिटी है। दोस्तों उतनी सिमिलैरिटी है जितनी गुलाब और गुलाब जामुन में है। आई मीन बिल्कुल कोई सिमिलैरिटी नहीं है। तो बस इन सारी चीजों का हम कवर अप करते हैं। तो विदाउट एनी फर्दर एडू चलिए शुरू करते हैं हमारा चैप्टर 1। तो चलिए डिस्कस करते हैं सबसे पहले javascript अपने आप में क्या है, javascript की क्या डेफिनेशन। दोस्तों javascript की डेफिनेशन आपके सामने स्क्रीन पे आ रही है। JavaScript is a dynamically typed interpreted programming language with object oriented capabilities that allows us to build interactive web pages. बहुत सारी जार्गन, बहुत सारी वोकैबुलरी आ रही है इसमें। अब मैं आराम से आपको एक एक वर्ड को एक्सप्लेन करता हूं तो आपको बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि javascript के बारे में आप किसी को क्या बताएंगे, javascript कौन है। क्योंकि सिर्फ ये कहना कि javascript एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, javascript के पोटेंशियल को सही तरीके से डिफाइन नहीं करता है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो javascript है ही, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इसलिए है क्योंकि वो एक कम्युनिकेशन मीडियम है आपके और कंप्यूटर के बीच में, राइट। बट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज तो दुनिया में 900 से ज्यादा है। javascript वहां कहां स्टैंड करती है, तो गौर कीजिए। javascript का पहला फीचर, ये एक डायनेमिकली टाइप लैंग्वेज है, मैं अभी एक्सप्लेन करता हूं आपको। javascript का दूसरा फीचर, ये एक इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है।
JavaScript object oriented features या कैपेबिलिटीज रखती है और मेनली javascript यूज होती है for developing interactive web pages. अब एक एक करके इस पूरी वोकैबुलरी को अपन करते हैं एक्सप्लोर। सबसे पहली वोकैबुलरी आ रही है JavaScript is a dynamically typed programming language. दोस्तों इस बात का मतलब यह है कि जब आप javascript में कोई भी वेरिएबल क्रिएट करते हैं, कोई भी वेरिएबल बनाते हैं, तो आपको सी सी प्लस प्लस की तरह यह बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि वेरिएबल की क्या पर्टिकुलर डेटा टाइप होगी। javascript को नहीं चाहिए कि आप उसको डेटा टाइप बताकर वेरिएबल दें। आप जब भी js में वेरिएबल बनाते हैं, आप डायरेक्ट उसको वैल्यू असाइन करिए, javascript वैल्यू के बेसिस पर डिसाइड कर लेगी कि वेरिएबल को क्या डेटा टाइप देनी है। मेरी बात को मैं आपको एक छोटे से एग्जांपल से समझाता हूं। देखिए, इमेजिन करिए ये मैं सी या सी प्लस प्लस का कोड लिख रहा हूं, तो क्या सी सी प्लस प्लस के कोड में मैं ऐसे लिख सकता हूं ए इक्वल टू टेन? तो आपका जवाब होगा नहीं सर, नहीं लिख सकते हैं। इन लैंग्वेजेस में मुझे कहना पड़ेगा int a equal to ten. और दोस्तों जब अपन किसी लैंग्वेज में डेटा टाइप बताने के लिए कंपेल्ड है, मजबूर हैं, तो हम बोलते हैं ये लैंग्वेज अपने आप में कैसी लैंग्वेज है, स्टैटिकली टाइप्ड लैंग्वेज है। आपको डेटा टाइप बतानी पड़ेगी, तब आप उस वेरिएबल को अपने प्रोग्राम में यूज कर पाओगे। ऐसा सी, ऐसा सी प्लस प्लस और दुनिया की कई लैंग्वेजेस कहती है। बट दोस्तों js इनसे थोड़ी अलग है। js बोलती है आपको मेरे यहां जब वेरिएबल बनाना है तो आपको कोई डेटा टाइप नहीं लेनी है, आपको एक कीवर्ड यूज करना है जिसका नाम होता है लेट। कई जगहों पर आप लेट की जगह वैर भी देखेंगे, बट ये फर्क मैं आपसे आगे डिस्कस करूंगा, अभी लेट वैर के डिस्कशन में नहीं जा रहा। बस आप इतना मान लो js में आपको बस कहना पड़ता है let a equal to ten. जैसे ही दोस्तों आप बोलेंगे ना let a equal to ten, JS automatically समझ जाएगी कि ये जो ए है इसकी डेटा टाइप js को नंबर रखनी है। js में इंटीजर्स नहीं होते हैं, js में नंबर्स होते हैं। पॉइंट वाली वैल्यूज भी नंबर हैं, विदाउट पॉइंट वाली वैल्यूज भी नंबर है। तो जब आप js को बोलोगे ना let a is equals to ten, JS समझ जाएगी कि इस वेरिएबल ए को नंबर टाइप का बनाना है और इसकी at as of now at present जो वैल्यू रखनी है वो रखनी है टेन। एक और बात बताता हूं आपको js के बारे में, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात। अगेन इसको अगर मैं सी सी प्लस प्लस से कंपेयर करूं दोस्तों, तो क्या सी में ये कहने के बाद कि ए में टेन है, ए इंटीजर है, क्या मैं इस ए के अंदर हेलो रख सकता हूं? इज इट पॉसिबल कि सी मेरे को ए के अंदर स्ट्रिंग रखने ने जबकि मैंने ए को इंट बोला हुआ है? नहीं, नहीं पॉसिबल है। एक बार आपने ए को बोल दिया है कि वो इंट है तो वो इंट ही टाइप की वैल्यू रखेगा। बट javascript इस मामले में भी बहुत इंटेलिजेंट या यूं कह लीजिए बहुत प्रोग्रामर फ्रेंडली है। javascript में अगर आपने बोला ना let a equal to ten और थोड़ी देर बाद अपने कोड में जाकर आपने बोल दिया a is equal to hello, तो दोस्तों javascript इसको भी अलाउ करेगी। थोड़ी देर पहले जो ए नंबर था, थोड़ी देर बाद वही ए अपने आप में होगा of the data type string.
ये javascript की स्पेसिफिक नेचर है, डायनेमिक नेचर है कि आप उसके अंदर रन टाइम पे different different type of values variable में डाल सकते हो और JavaScript according to the value variable के डिसाइड कर लेगी डेटा टाइप। आई होप ये चीज आपको अब समझ आई होगी और बहुत ज्यादा डिटेल में अभी नहीं जा रहे हैं अपन, सब चीजें आप कोडिंग में एक्सप्लोर करोगे। अभी तो मैं आपको बेसिक फंडा बता रहा हूँ कि अगर कोई बोलता है डायनेमिकली टाइप का मतलब क्या है, तो आप बोलोगे डायनेमिकली टाइप का मतलब है हम डेटा टाइप नहीं बताते, js ऑटोमेटिकली उसकी वैल्यू देखकर डिसाइड कर लेती है कि वेरिएबल को डेटा टाइप क्या देनी है, राइट। अब आते हैं js के अगले इंपॉर्टेंट फीचर पे कि js एक इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। दोस्तों दुनिया में अधिकतर लैंग्वेजेस कंपाइलर्स यूज करती हैं। अच्छा, कंपाइलर्स क्या होते हैं? कंपाइलर्स वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो आपके कोड को कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में ट्रांसलेट करेंगे। भाई जैसे मैं आपसे बोलूं, ये मैंने क्या लिखा है, नोटिस करिए, टू प्लस थ्री। तो दुनिया की हर लैंग्वेज में फ्रेंड्स अपन इसको बोलते हैं सोर्स कोड, बोलते हैं ना सोर्स कोड। ये सोर्स कोड किसी सॉफ्टवेयर के पास जाता है, जो सॉफ्टवेयर इसको कन्वर्ट करता है into something which is called as machine code. क्यों मशीन कोड में कन्वर्ट होना है? क्योंकि ये इंस्ट्रक्शन एक इंसान को तो समझ आ रहा है कि टू और थ्री ऐड करने को कह रहा है, लेकिन आपके कंप्यूटर को नहीं पता चलेगा कि ये उसको टू और थ्री ऐड करने को कह रहा है। तो दुनिया में अधिकतर कंप्यूटर लैंग्वेजेस यूज करती हैं कंपाइलर नाम का सॉफ्टवेयर, जो सॉफ्टवेयर आपके सोर्स कोड को लेता है और इसको जीरो और वन, जीरो और वन के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता है, जिसके बाद आपका सीपीयू इस जीरो वन के इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर पाता है। तभी तो अपन बोलते हैं ना कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस कंप्यूटर और ह्यूमंस के बीच में ट्रांसलेटर्स हो। ओके, बट javascript में दोस्तों कंपाइलर नहीं होता है। javascript इंटरनली यूज करती है एक सॉफ्टवेयर जिसका की नाम होता है इंटरप्रेटर, जो आपके सोर्स कोड को उठाता है और उसे कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करके देता है। कंपाइलर और इंटरप्रेटर में क्या फर्क है ये भी हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी के लिए याद रखिएगा जो मेन ट्रांसलेटर है javascript में वो कंपाइलर नहीं होता, जो मेन ट्रांसलेटर होता है वो javascript में इंटरप्रेटर होता है, जबकि सी में, सी प्लस प्लस में जो मेन ट्रांसलेटर होता है वो होता है कंपाइलर। इसलिए अपन बोलते हैं javascript एक इंटरप्रेटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। लेकिन बाद में जब javascript को थोड़ा मॉडर्नाइज करा गया, जब javascript को करंट एरा करंट ट्रेंड के हिसाब से रीराइट करा गया दोस्तों, और ये मॉडर्नाइजेशन javascript का सबसे बड़ा मॉडर्नाइजेशन कहलाता है जो 2015 में हुआ था, और इस 2015 वाले वर्जन को फ्रेंड्स हम ई एस सिक्स के नाम से भी जानते हैं। इस बारे में मैं आपसे अगले वीडियो में बात करूँगा कि ये ई एस कौन है और ये मॉडर्नाइजेशन से मेरा क्या मतलब है। अभी बस आप इतना मान लीजिए, जैसे मार्केट में बने रहने के लिए हर लैंग्वेज अपने आप को अपग्रेड करती है, बिल्कुल वैसे javascript ने अपने आप को अपग्रेड करा था और javascript का सबसे बड़ा अपग्रेड मार्केट में 2015 में आया था।
2015 ऑनवर्ड्स, बल्कि उसके भी काफी पहले ऑनवर्ड्स, javascript ने एक और सॉफ्टवेयर इंटरनली यूज करना स्टार्ट करा और वो एक और सॉफ्टवेयर दोस्तों javascript में कहलाता है कंपाइलर। तो अगर कोई बोलता है javascript में कितने ट्रांसलेटर हैं, तो गौर करिएगा दो ट्रांसलेटर हैं, बट मेन ट्रांसलेटर जो javascript का है वो अपने आप में इंटरप्रेटर है। इसलिए अपन ये बोलते हैं कि ये सी सी प्लस प्लस की तरह प्री कंपाइल्ड लैंग्वेज नहीं है, ये इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है जो रन टाइम पे अपने कोड को कन्वर्ट करने का काम करती है। हालाँकि javascript के कोड को ऑप्टिमाइज करने के लिए, उसमें बेहतर स्पीड लाने के लिए javascript इंटरनली एक हिडन कंपाइलर भी यूज करती है, बट इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे जब हम javascript की इंटरनल वर्किंग समझेंगे। javascript में दो चीजों को बहुत अच्छे से समझिएगा, एक होता है लैंग्वेज को समझना, सिंटेक्स को समझना, एक होता है लैंग्वेज बैकग्राउंड में कैसे काम कर रही है उसको समझना। ये दोनों चीजें जब आप समझ जाओगे ना फ्रेंड्स, तो आप javascript बहुत अच्छे तरीके से कोड कर पाओगे, बहुत अच्छे तरीके से उसके कॉन्सेप्ट पे काम कर पाओगे। और ये दोनों चीजें मैं इस सीरीज में कवर अप करूँगा, बट अभी मैं आपको सरफेस लेवल पे बता रहा हूँ कि javascript का जो ट्रांसलेटर होता है वो कंपाइलर की जगह जो मेन ट्रांसलेटर होता है वो होता है इंटरप्रेटर, जबकि सी सी प्लस प्लस में जो मेन ट्रांसलेटर होता है उसे माना गया है कंपाइलर। वेरी गुड, तो दो चीजें कवर अप हो गई हमारी कि डायनेमिकली टाइप का क्या मतलब है और इंटरप्रेटेड का क्या मतलब है। अब बात करते हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कैपेबिलिटीज। हम बहुत डिटेल में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पढ़ने वाले हैं। अभी बस मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि नॉर्मली दुनिया में दो तरीके की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं। एक दोस्तों वो लैंग्वेजेस होती हैं जो फॉलो करती हैं procedure oriented programming. Procedure oriented programming का मतलब आप अपने प्रोग्राम को छोटे-छोटे प्रोसीजर्स या फंक्शंस में ब्रेक डाउन करते हो और फिर उन फंक्शंस को कोड करते हो। इस अप्रोच को दोस्तों कौन फॉलो करता है? इस अप्रोच को फॉलो करती है C programming language. But JavaScript जो लैंग्वेज है वो फॉलो करती है concept of object oriented programming. हालाँकि javascript प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग की अप्रोच को भी सपोर्ट करती है, बट इसमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कैपेबिलिटीज भी आपको मिलेंगी, जैसे ऑब्जेक्ट्स बनाना, ऑब्जेक्ट्स में प्रॉपर्टीज रखना, ये सारी चीजें js आपको करती है, js आपको करके देती है। बट याद रखिएगा js जावा की तरह एक फुल फ्लेज या स्ट्रिक्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज नहीं है, बस js में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कैपेबिलिटीज आपको देखने को मिलेंगी। तो आप देखेंगे js में अधिकतर चीजों को मैं एड्रेस करूँगा, ये एक ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज हैं, ये सारी बातें अपन करने वाले हैं जब अपन आगे चलकर डिटेल में डिस्कस करेंगे js में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। अभी बस इतना याद रखिए, js डायनेमिकली टाइप्ड है, यानी उसमें वेरिएबल बनाने, वेरिएबल को डेटा टाइप बताने की जरूरत नहीं पड़ती। js अपने आप में इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, यानी उसका ट्रांसलेटर एक इंटरप्रेटर होता है, और js में ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर्स भी अवेलेबल है। जो आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड चीजें दूसरी लैंग्वेजेस में देखते हो वो js में भी देखने को मिलती हैं। साथ में js प्रोसीजर ओरिएंटेड अप्रोच को भी सपोर्ट करती है। ये हो गए js के शुरू के तीन टर्म डिस्कस। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट टर्म जो आज के एरा में js के लिए बहुत जरूरी है, और वो है इंटरैक्टिव वेब पेजेस बनाना।
दोस्तों, javascript मेनली एचटीएमएल और सीएसएस को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए बनाई गई। अब आप मुझे बताइए एचटीएमएल से हम लोग क्या करते हैं? तो जवाब है जी, हम लोग अपने वेब पेज का स्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं। सीएसएस से क्या करते हैं? सीएसएस से हम उसको प्रेजेंटेबल बनाते हैं, सुंदर बनाते हैं। लेकिन javascript आपके वेब पेज को ऑपरेशनल बनाती है। ऑपरेशनल बनाती है मतलब मतलब जब आपका एंड यूजर आपके वेब पेज से इंटरेक्ट करे, फॉर एग्जांपल कहीं पे क्लिक करे, माउस स्क्रॉल करे, माउस मूव करे, तो वेबसाइट पे कुछ एक्टिविटी हो, वेबसाइट पे कुछ रिएक्शन दिखे, उसको बोलते हैं इंटरैक्टिव वेब पेजेस बनाना। और ये इंटरैक्टिविटी लाने के लिए आप यूज करते हो अपने वेब पेजेस के अंदर javascript. यानी javascript मेनली इसलिए नहीं आई है कि आप अपनी वेबसाइट को सुंदर बनाएं, सुंदर बनाने का काम तो सीएसएस करेगी। वो इसलिए भी नहीं आई है कि आप अपनी वेब पेज पे कंटेंट दिखाएं, कंटेंट दिखाने का काम तो एचटीएमएल का है। javascript का काम है आपकी वेबसाइट को स्टैटिक से कन्वर्ट करके डायनेमिक बनाना। फॉर एग्जाम्पल, क्या हम एचटीएमएल में दो टेक्स्ट बॉक्सेस बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। यूजर से उन दोनों टेक्स्ट बॉक्सेस में नंबर ले सकते हैं, ले सकते हैं। लेकिन एचटीएमएल को नहीं पता कि दोनों नंबर के बाद अगर बटन क्लिक हो तो उन दोनों नंबरों को ऐड कैसे करा जाएगा। बटन क्लिक पे अगर दोनों नंबर ऐड होते हैं तो ये काम दोस्तों होता है javascript का। और इसी को अपन बोलते हैं अपने वेब पेज को क्या बनाना, अपने वेब पेज को इंटरैक्टिव बनाना, अपने वेब पेज को यूजर से इंटरैक्ट कराना। और ये मेन काम है आज के एरा में javascript लैंग्वेज का, अगर आप javascript को यूज कर रहे हैं ऑन फ्रंट एंड। और अभी हम लोग फ्रंट एंड पे ही js यूज कर रहे हैं। I am sure आप में से बहुत लोगों ने नोड js का नाम भी सुना होगा, जो javascript का बैकएंड वर्जन है। बैकएंड वर्जन पे javascript और बहुत सारे काम करती है, लेकिन फ्रंट एंड पे जो उसका प्राइमरी काम है वो है आपके वेब पेजेस को इंटरैक्टिव बनाना, आपके वेब पेजेस को यूजर फ्रेंडली बनाना, ताकि यूजर उनसे इंटरैक्ट करे तो पेज किसी तरह का रिस्पॉन्स, किसी तरह का आउटपुट जनरेट करे, राइट। तो आई होप चारों चीजें क्लियर हो गई होंगी। javascript एक डायनेमिक लैंग्वेज है, इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है, उसमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड फीचर्स हैं, and last but not the least JavaScript से हम इंटरैक्टिव वेब पेजेस बनाते हैं। ठीक है, अब बात आती है हमारे javascript कोड को एग्जीक्यूट कौन करता है। तो दोस्तों जो हम javascript पढ़ रहे हैं उसका कोड ब्राउजर में रन होगा, करेक्ट। और ब्राउजर में आपके js कोड को रन करने के लिए हर ब्राउजर के अंदर, हर ब्राउजर के अंदर, चाहे क्रोम हो, चाहे सफारी हो, चाहे ओपेरा हो, चाहे एज हो, कोई भी हो, चाहे फायरफॉक्स हो, कोई भी ब्राउजर हो, हर ब्राउजर के अंदर एक स्पेशल स्पेशल सॉफ्टवेयर होता है और इस सॉफ्टवेयर को हम लोग बोलते हैं javascript इंजन। शॉर्ट में आज से मैं इसको बुलाऊंगा js इंजन, राइट। तो javascript के प्रोग्राम्स को ओवरऑल बेसिक लेवल पे तो आप बोल सकते हो ब्राउजर रन करता है, but to be very specific JavaScript के प्रोग्राम को रन करने का काम javascript इंजन करता है। और दुनिया में हर ब्राउजर के पास अपना javascript इंजन है। हालांकि जो सबसे पॉपुलर javascript इंजन है वो क्रोम वालों का है, गूगल वालों का है, और उसका नाम है अपने आप में V8। अगली स्लाइड में मैं आपको इस सारे पॉपुलर इंजन के नाम बता रहा हूं। जैसे क्रोम यूज करता है V8 इंजन, फायरफॉक्स यूज करता है अपनी तरफ से स्पाइडर मंकी, माइक्रोसॉफ्ट एज यूज करता है चक्रा। ऐसे आप देखेंगे बहुत सारे अलग-अलग js इंजन है, बट अगर इन सब के बीच में पॉपुलैरिटी की बात करी जाए Most popular one is V8। यही V8 इंजन आपको नोड js में भी मिलेगा जब आप javascript का बैकएंड वर्जन सीखो। तो javascript को एग्जीक्यूट करने का काम ऊपरी तौर पे तो बोल सकते हैं ब्राउजर का है, लेकिन इंटरनली अपन बोलते हैं js इंजन का है। और जब जब हम js इंजन बोलेंगे, प्राइमरीली आप मानकर चलिएगा कि मैं V8 की बात कर रहा हूं, राइट। V8 इंजन आपके javascript कोड को रन करता है। अब एक बार फिर बात करते हैं javascript HTML और CSS से रिलेट कैसे करते हैं। सबसे पहले याद रखिएगा javascript HTML CSS का ऑल्टरनेट नहीं है। इनफैक्ट आप तो ये भी जानते हैं कि CSS HTML भी एक दूसरे का ऑल्टरनेट नहीं है, है ना। HTML का काम होता है आपके वेब पेज पे कंटेंट लाना, तो पैराग्राफ आएगा वो HTML डिसाइड करेगी, राइट। पैराग्राफ का कलर रेड होगा, ये जावा ये CSS डिसाइड करेगी, लेकिन वो कलर रेड अगर मुझे बटन क्लिक पे करना है तो ये काम करने का काम होगा javascript का। सो HTML क्या डिसाइड करती है? HTML डिसाइड करती है आपके वेब पेज का कंटेंट। जैसे ये जो टेक्स्ट आप लिखा हुआ देख रहे हैं HTML से आ रहा है, राइट। इस टेक्स्ट का कलर वगैरह चेंज करना है वो हम CSS से कर सकते हैं यूजिंग सेलेक्टर्स, लेकिन मैं चाहूंगा ये कलर चेंज तब हो जब यूजर इस पैराग्राफ पे क्लिक करे। क्लिक करे मतलब मुझे अपने वेब पेज को बनाना होगा इंटरैक्टिव, और मेरे वेब पेज को इंटरैक्टिव कौन बनाएगा? मेरे वेब पेज को इंटरैक्टिव बनाने का काम js करेगी, जिससे मेरे वेब पेज में आएंगे डायनेमिक इफेक्ट्स, करेक्ट। ये मेनली javascript का फ्रंट एंड पे या ब्राउजर के अंदर रोल माना गया है कि आपके वेब पेज पे डायनेमिक इफेक्ट लाना या इंटरैक्टिविटी करना, that is the main role of JavaScript. अब ध्यान दीजिएगा, javascript आज 2024 में कहां कहां यूज होती है। ये जो javascript क्रिएट हुई थी ये आज से 20-22 साल पहले, एग्जैक्टली बोलूं तो 1996 में क्रिएट हुई थी। 1996 से लेकर दोस्तों आज 2024 आ गया है, इतने साल बीत गए, ऑलमोस्ट 28 साल javascript को मार्केट में आए हुए हो गए, और इन 28 सालों में javascript मार्केट में बहुत सारी जगहों पर यूज होती है। प्राइमरी javascript यूज होती है चार जगहों पर। जो इस कोर्स में हम लोग कवर अप कर रहे हैं दोस्तों वो है क्लाइंट साइड javascript. ये वो javascript है जो ब्राउजर के अंदर एग्जीक्यूट होती है, जिसे कौन एग्जीक्यूट करता है? js इंजन एग्जीक्यूट करता है। लेकिन दोस्तों 2009 के बाद से javascript बैकएंड में भी यूज होने लगी, और javascript का एक बहुत बड़ा रन टाइम एनवायरनमेंट, बहुत पॉपुलर, बड़े से मेरा मतलब popular run time environment create हुआ, जिसका नाम रखा गया नोड js। तो आज आपको javascript दोनों जगह मिलती है, फ्रंट एंड पे भी और बैक एंड पे भी। लेकिन ये पॉसिबल 2009 के बाद से हुआ। 2009 से पहले javascript सिर्फ यूज हुआ करती थी फ्रंट एंड पे। और तो और पिछले 7-8 सालों में javascript अब डेस्कटॉप और मोबाइल पे भी अवेलेबल हो गई है। यानी अगर आपको कोई डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनानी है वो भी आप js में बना सकते हैं। और इसका बेहतरीन एग्जांपल है VS Code। जो VS Code code editor अपन लोग यूज करते हैं वो javascript में इलेक्ट्रॉन js पे ही डेवलप हुआ हुआ है। और अगर आपने रिएक्ट का नाम सुना होगा तो रिएक्ट से ही कनेक्टेड आपने नाम सुना होगा रिएक्ट नेटिव का। रिएक्ट नेटिव जैसी टेक्नोलॉजीज को यूज करके हम javascript के थ्रू मोबाइल एप्स भी डेवलप कर सकते हैं। तो आज आप नोटिस करके देखिए, सिस्टम लेवल प्रोग्रामिंग को अगर मैं छोड़ दूं तो ऑलमोस्ट हर जगह आपको देखने को मिलेगी javascript. सिस्टम लेवल से मेरा मतलब है हार्डवेयर इंटरेक्शन, उसको अगर मैं छोड़ दूं तो आपको हर जगह javascript देखने को मिलेगी। javascript ब्राउजर में रन होती है, जो हमारे इस कोर्स में भी हम पढ़ेंगे। javascript बैकएंड में रन होती है, जो नोड js का पार्ट है।
javascript में लोग डेस्कटॉप एप्लीकेशंस बना सकते हैं, जो पहले के टाइम पे डॉट नेट पे जावा पे बना करती थी, अब वो js में भी बन सकती हैं। और तो और javascript को आप मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसीलिए ये दुनिया की एक बहुत बहुत वर्सेटाइल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। और आजकल तो दोस्तों लोग javascript को ML, machine learning, AI, artificial intelligence, game application development कई जगहों पर यूज कर रहे हैं। तो javascript का बहुत बड़ा साम्राज्य है। और javascript जब ओरिजिनली आई थी तो सिर्फ ब्राउजर के लिए बनी थी, पर जैसे जैसे टाइम बीतता गया, समय बढ़ता गया, javascript ने अपना डोमेन बहुत बहुत बढ़ा लिया है। इतने डोमेन बहुत कम लैंग्वेजेस के आपको मिलेंगे जो इतनी सारी जगहों पर आपको एक्टिव होकर मिलती हैं, और ऑलमोस्ट हर जगह वो बहुत पॉपुलर है। ऐसा भी नहीं है कि javascript सिर्फ फ्रंट एंड में पॉपुलर है, बैक एंड में नहीं है। हर जगह आप देखेंगे javascript की पॉपुलैरिटी है, और ये बताता है javascript आज के एरा में कितनी ज्यादा जगहों पर यूज होती है। ठीक है, अब एक बार फिर बात करेंगे हम javascript जो क्लाइंट साइड वाली javascript है वो क्या-क्या करती है, प्राइमरीली वो किन पर्पसेस की यूज होती है, क्योंकि फ्रेंड्स इस कोर्स में हमको यही चीजें तो करनी है। तो प्राइमरीली javascript तीन कामों के लिए यूज होती है, एट द फ्रंट एंड और एट द क्लाइंट एंड। कौन कौन से तीन काम? सबसे पहला काम होता है यूजर इंटरेक्शन। ये क्या होता है? बटन क्लिक करो तो कोई एक्टिविटी हो जाए, राइट? या मान लीजिए मैं यहाँ ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर से कोई फ्रूट का नाम चूज करूँ तो उससे रिलेटेड कुछ क्वांटिटी या कुछ अमाउंट आ जाए। इसको अपन लोग बोलते हैं इंटरएक्टिविटी करना, मतलब यूजर ने कुछ एक्शन लिया, पेज ने उसके अगेंस्ट कोई रिएक्शन दिखाया। अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो ये अपने आप में इंटरएक्टिविटी है। अब इस इंटरएक्टिविटी को दिखाने के लिए मैं आपको इसका एक छोटा सा लाइव डेमो देता हूँ कि इंटरएक्टिविटी अपन को कहाँ देखने को मिलती है। सो नोटिस करिए, मैं गूगल में गिटहब के एक एप्लीकेशन को रन कर रहा हूँ, राइट? ये एप्लीकेशन का लिंक स्लाइड में दिया हुआ है, आप इसको ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को रन करेंगे, इसमें आपको तीन चीजें दिख रही होंगी। बिल्कुल लेफ्ट हैंड साइड पे आपको दिख रहे हैं कंट्रीज के नाम, ओके? ये सारे कंट्रीज के नाम javascript फेच करके ला रही है किसी एपीआई से, किसी सर्वर से, फाइन। अब यहाँ पर जैसे ही मैं कोई पर्टिकुलर कंट्री चूज करता हूँ, जैसे मैंने इंडिया चूज करा, और इंडिया पे जैसे ही मैं इस एरो पे क्लिक करूँगा, आप देखिएगा जो स्टेट वाला ऑप्शन है इसके अंदर आपको इंडिया के सारे स्टेट्स मिल जाएँगे। ये कैसे पॉसिबल है? ये इंटरएक्टिविटी का एग्जाम्पल है कि मेरा एरो क्लिक करना हुआ और ऑटोमेटिकली यहाँ पर हमें सारे स्टेट्स दिख गए। ऐसे ही गेस करिए, यहाँ से हम कोई स्टेट चूज करते हैं, लेट से मैं मध्य प्रदेश चूज करता हूँ। जैसे ही मैं एमपी चूज करके एरो पे क्लिक करूँगा, आप देखेंगे राइट हैंड साइड पे एमपी के आपको दिख जाएँगी सारी city. This is one of the best examples of interactivity as well as JavaScript कितनी पावरफुल है, आप कितना कुछ javascript के कोड्स के थ्रू अचीव कर सकते हैं। ये उसका छोटा सा एक ग्लिम्स था। तो आई होप आपको इंटरएक्टिविटी क्लियर हुई होगी कि js में अपन इंटरएक्टिविटी कैसे लाते हैं। वेरी गुड। अब आता है अगला पॉइंट, js में अगला फीचर क्या है। अगला फीचर दोस्तों js फॉर्म वैलिडेशन के लिए यूज की जाती है। फॉर्म वैलिडेशन का क्या मतलब होता है? मान लीजिए आपने कोई वेब फॉर्म डिजाइन करा, मान लीजिए आपने कोई लॉगिन पेज बनाया। अब क्या ये पॉसिबल है कि यूजर लॉगिन पेज में यूजर आईडी लिखे, पासवर्ड लिखना भूल जाए और लॉगिन बटन क्लिक कर दे, है ना? तो आप क्या चाहोगे? आप चाहोगे कि आप इस चीज को रेस्ट्रिक्ट करो। हालाँकि आज की डेट में ये चीज HTML5 से भी हैंडल हो जाती है, बट HTML5 बहुत अच्छे आपको वैलिडेशंस नहीं देती है।
अगर आपको कोई और बेटर कंडीशन अप्लाई करनी है, जैसे मान लीजिए इसी पेज की मैं बात करूं, इस पेज में जो जिप कोड आ रहा है वो जिप कोड एक पर्टिकुलर पैटर्न पे होना चाहिए, एक पर्टिकुलर स्टाइल पे होना चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर ये काम हम करेंगे यूजिंग js. या मान लीजिए मैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म बना रहा हूं और मैं चाह रहा हूं जो पासवर्ड आए उसमें कम से कम दो स्पेशल कैरेक्टर हो, चार इंटीजर्स हो, एक अपर केस हो, एक लोअर केस हो, इस तरीके की कोई कॉम्प्लेक्स कंडीशन बनानी है, ये आप करते हैं with the help of JavaScript, और इसको फ्रेंड्स हम लोग बोलते हैं फॉर्म वैलिडेशन। इसके अलावा जो और सबसे ज्यादा पॉपुलर यूज है वो आपकी वेबसाइट पे एनिमेटेड इफेक्ट्स लेकर आने का है। आप देखते हैं ना, आप बहुत सारी शॉपिंग वेबसाइट्स पे जाते हैं, आप माउस का पॉइंटर किसी इमेज पे रखते हैं, इमेज एनलार्ज हो जाती है। फिर आप माउस का पॉइंटर स्क्रॉल करते हैं या मूव करते हैं, इमेज उसके साथ साथ मूव करती है। आप ये भी देखते होंगे कई बार आप एक इमेज की जगह दूसरी पे क्लिक करते हैं तो इमेजेस स्वैप हो जाती हैं। ये सारी चीजें फ्रेंड्स आप अचीव करते हैं यूजिंग javascript, वो भी कौन सा version, client side version of JavaScript. ये javascript की आज के एरा के अंदर यूटिलाइजेशन है अगर आप js को यूज कर रहे हो फ्रंट एंड पे, अगर आप js को यूज कर रहे हो ब्राउजर। अब ये भी जानना बहुत जरूरी है कि जो क्लाइंट साइड वाली javascript है वो क्या नहीं कर सकती। तो दोस्तों क्लाइंट साइड वाली js दो काम नहीं कर सकती। पहला काम, वो डेटाबेसेस से इंटरेक्ट नहीं कर सकती। ऑब्वियस सी बात है, डेटाबेसेस सर्वर पे होंगे, javascript का कोड ब्राउजर में रन हो रहा है, तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि जाकर आपका कोड सर्वर से इंटरेक्ट करे, राइट, यानी डेटाबेस से इंटरेक्ट करे। बट javascript में एक और फीचर है जिसको हम लोग पढ़ेंगे इस कोर्स में, डिस्कस करेंगे बहुत डिटेल में, जिसका नाम है एजेक्स। उसके थ्रू javascript का कोड सर्वर से कर सकता है इंटरेक्ट, और इसका डेमो आपने अभी अभी देखा होगा। जैसे ही मैंने गिटहब में इंडिया पे क्लिक करा था, इंडिया के सारे स्टेट्स आ गए थे। वो कैसे आए थे? वो आए थे with the help of Ajax और एपीआई कॉलिंग। तो अपने आप में javascript डेटाबेस से बात नहीं कर सकती है, बट अगर हम javascript के साथ एजेक्स का फीचर ऐड कर देते हैं तो javascript सर्वर से कम्युनिकेट कर पाती है, बट बाय डिफॉल्ट नहीं कर पाती। सेकेंड पॉइंट आता है, जिस कंप्यूटर पे js का कोड रन हो रहा है, जिसे हम बोलते हैं क्लाइंट मशीन या ब्राउजर, उस कंप्यूटर में js उसके फाइल सिस्टम को एक्सेस नहीं कर पाती है। और सोचिए जरूरी भी था रेस्ट्रिक्शन लगाना, अगर js फाइल सिस्टम को एक्सेस कर पाए तो कितना इजी हो जाएगा मेरे लिए javascript में वायरसेस या मेलिशियस कोड्स बनाना। बड़े आराम से मेरा कोड जाकर इंटरेक्ट करेगा और तुरंत के तुरंत आप चेक करो वो जाकर सिस्टम पे यूजर के डिवाइस को करप्ट कर सकता है। तो javascript पे इस रेस्ट्रिक्शन को लगाने के लिए कि javascript नुकसान ना पहुंचाए कंप्यूटर को, बोला गया javascript फाइल्स एक्सेस नहीं कर पाएगी और डायरेक्ट javascript नहीं बात कर सकती है डेटाबेसेस से। अगर उसे बात डेटाबेसेस से करनी है तो प्रोग्रामर को उसमें एक फीचर ऐड करना पड़ेगा जो हम कोड के थ्रू करेंगे, which is Ajax और फेच एपीआई। तो ये था javascript क्या-क्या नहीं कर पाती है और क्या-क्या कर पाती है वो तो आपने देख ही लिया। अब आता है एक बहुत कॉमन डाउट जो बिगिनर्स को बहुत परेशान करता है, और वो होता है जावा और javascript में क्या डिफरेंसेस है दोस्तों, या सिमिलैरिटीज है बल्कि डिफरेंस की, क्योंकि नाम तो सुनने में बहुत कॉमन लगता है। तो दोस्तों जावा और javascript के बीच में उतनी ही सिमिलैरिटी है जितनी गुलाब और गुलाब जामुन में। और आप जानते हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं, गुलाब और गुलाब जामुन में कोई सिमिलैरिटी ही नहीं है, सिर्फ नाम में दोनों के वर्ड आ रहा है गुलाब।
बिल्कुल ऐसे javascript के साथ हुआ, जब javascript 1996 में लॉन्च हुई थी तो उस वक्त जावा बहुत पॉपुलर थी। तो javascript की टीम ने जावा के नाम की पॉपुलैरिटी का फायदा उठाने के लिए अपनी लैंग्वेज को नाम javascript दे दिया। इसको फ्रेंड्स मार्केटिंग गिमिक ही कहा जाता है। जैसे आजकल लोग डेविन के बारे में बोल रहे हैं ना, अगर डेविन को जीपीटी बोला जाता तो डेविन इतना पॉपुलर नहीं होता, लेकिन डेविन को क्या कहकर इंट्रोड्यूस करा गया? World's first AI software engineer. तब लोगों का ध्यान गया, तब लोगों की अटेंशन डेविन की तरफ गई। सेम चीज javascript के साथ करी गई थी, एक मार्केटिंग गिमिक था कि javascript के नाम में जावा वर्ड जोड़ दिया क्योंकि जावा उस समय बहुत पॉपुलर थी। कुछ वैसा ही जैसे शाहरुख खान की पठान में सलमान खान का कैमियो था नाम से, बस वैसे ही यहाँ पर है, राइट। तो कोई ऐसी जरूरत नहीं है कि आप javascript के लिए जावा पढ़ें या जावा के लिए आपको javascript पढ़नी है। दोनों बिल्कुल अलग-अलग डोमेन पे काम करती हैं, दोनों अलग-अलग चीजों में स्पेशलाइज करती हैं, इनमें कोई भी सिमिलैरिटी नहीं है जहाँ तक कोडिंग की बात, राइट। तो ये था हमारा फर्स्ट लेक्चर जिसमें javascript का मैंने आपको introduction दिया, javascript की कैपेबिलिटीज बताई। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे थोड़ा डिटेल में javascript की हिस्ट्री के बारे में और कौन-कौन से टूल हमें चाहिए क्लाइंट साइड वाली javascript सीखने के लिए। मिलते हैं सेकंड वीडियो में।